हेलो गाईज वेलकम बेक तो माई न्यू ब्लोग तो कैसे हैं आप सब लोग आई होप आप सब अच्छे होगे तो गाईज फिलाल है हम तुगलगावार मेट्रो इस्टेशन पर तो अभी यहां से है लगबग जो असोला बाटी अभ्यारण है वह यहां से है 6 किलोमेटर तो दोस्तों जैसा कि मैंने अभी बताया आपको हम जा रहे हैं असोला बाटी यह है वाइल लाइफ सेंचुरी तो यह है तुगलगाबाद में तो मेट्रो स्टेशन के नीचे डी मार्ट था डी मार्ट से हमने यह कुरकुरे और बिस्किट लिया है फिर उसके बाद हमने एक र अगर आप अकेले हो और आपको कहीं पर ट्रैवल करना है तो सबसे अच्छा उप्षन है आपके पास रैपीडो का आप रैपीडो बुक कीजिए और कहीं भी चले जाए और इसका मतलब जो फेर है वो बहुती कम है तो फिलाल हम निकल चुके हैं तुगलगाबाद मेट्रो की तरफ तुगलगाबाद मेट्रो स्टेशन से जो असोला बाटी की दूरी है वो होगी लगबद अराउंड में 6 किलोमेटर के आसपास और रास्ते में जाते हुए आपको लगबद पत्थर के थोड़े-बहुत पहाड पढ़ेंगे छोटे-छोटे से और कुछ अच्छा एक व्यूव देखने को आपको मिलेगा और आपको मतलब ऐसा फील आएगा जैसे कि आप बनों में चल रहे हो काफी अच्छा फील आता है तो जाता देड़ना करते हुए हम आपको सीधा लेके चल रहे है थोड़ा तेजी से चलेंगे अब हम कि अच्छा फाइनली हम आप पहुचे हैं वाइड लाइफ सेंचुरी यह देखिए यह फ्रेंट में लिखा हुआ है असोला वाटी वाइड लाइफ सेंचुरी न्यू देली तो यह एंसी आर के रीजन में आता है यह इसका में एंट्रेंस केट है तो दोस्तों मैं पहली वार किसी वाइड लाइफ सेंचुरी में आया था और मैं काफी एकसाइट था तो देखिए यह अंदर का व्यू है काफी अच्छा लगा मुझे और यह सामने जो आप देख रहे हो यह है साइकल ट्रेक अगर आपके पास अपनी साइकल है तो आप यह ट्रेकिंग कर सकते हो यहाँ पर फिलाल हम चलते हैं टिकेट की और यह टिकेट काउंटर है यहाँ पर और टिकेट का प्राइज है मातर 10 रुपीज तो दोस्तों टिकेट लेने के बाद हमें जो बताया गया टिकेट काउंटर पर कि यहाँ पर टेक्सी सर्विस है वो प्रकुल फिरी है और यह वाइड लाइफ सेंचरी में आपको पूरा गुमाएगी और उसका कोई भी चार्जिस नहीं है तो हमें तो बहुत खुशी पर उसके लिए कंपल सरी था कि उसमें चैपेसंजर होने ही चाहिए विदाउट ड्राइवर मतलब ड्राइवर सेवन परसन होगा और अगर उसमें एक भी परसन काम है तो वह टेक्सी लेके नहीं जाता था अभी हम निकले हैं जहां पर जो है यह टेक्सी खड़ी होई थी यह टेक्सी है यह है इलेक्ट्रिक वहिकल है यह सामने आपके खड़ी होई है फिर यहां पर हमने इससे बात किये तो उसने कहा कि मेरा टाइम ओवर हो गया है आपको जल्दी आना चाहिए था उसने ऐसी बाते बनाई बहुत सारी और क्योंकि हम लगबग पहुचे थे साड हो गया है डूटी ओवर हो गई है मेरी जबकि इनका टाइम होता है दो बजे तक का एक बजे हम सीधा वहां पर पहुच गए थे फिर भी उसने जो है साप साप मना कर दिया तो यह बात मुझे वहां पर बहुत गंदी लगी यह बाते सुनके जितना मूंड अच्छा था जि भी नहीं देख पाए तो क्या करते फिर फिर हम निकल पड़े हैं पार्क की हो यह सामने जो है आपके यह पार्क है यह दो पार्क महां पर बने हुए है एक बटरफ्लाइ पार्क है और दूसरा है बर्ड पार्क महां पर तो फिलाल हम बर्ड वाले पार्क में यहां पर तो इसी से संतुष्टी गन्नी थी तो चलिए एंजोई करते हैं नहीं पार्क्स का तो इस वाले पार्क में क्या इन्हों ने बहुत छोटी छोटी जोपनियां सी बना रखी थी पक्षियों के लिए और यह काफी जगा रखी होई थी और यह काफी कूल आइडिया लगा हमें वालिड लाइप सेंचुरी वालों का काफी अच्छा था है झाले टो इस थाइयर यह के लिए पया हमें पुटी अजब लाइप में जगब चासू थारी थारी यह मुड़ग ज़ा झाल झाल लास्ट में हम आ गए हैं बटरफलाई पार्क यह है वटरफलाई पार्क तो चलिए आईए लेके चलते हैं आपको बटरफलाई पार्क के अंदर देखिए वैसे मैं आपको एक बात बता दूँ जो यह दोनों पार्क है न यहाँ पे दिल्ली के अंदर है और मतलब इन में इत इतना रिलेक्स फिल करोगे, इतना जादा रिलेक्स फिल करोगे कि एकदम मज़ा आने वाल आइन फारको में आपको और देखिए अगर आपको टाइम है और आप बाइड लाइफ सेंचुरी गोमने आते हो अपनी कार्ड से आई है अगर कार नहीं है तो मिलके कम से कम 6 बंदे तो आई है और आके इवी से टाइम से आना थोड़ा और इवी से अपना घूम के जाई है काफी अच्छा एरिया आई है देखिए यहां का जो बटरफ्लाइ पार्क है वो काफी अच्छा है इसमें काफी सेल्फी पॉइंट आपको देखने को मिल जाएंगे और यहां पे न इस बटरफ्लाइ पार्क के अंदर काफी सारे मतलब ऐसे पॉइंट है कि वहां आप अराम से बैट के रेस्ट कर सकते हो यहां पर छोटी छोटी हट बनी हुई है और उनमें हमारी देशी बासा में कहीं तो मोडे पड़े हुए हैं और काफी अच्छे हैं मतलब काफी अच् सामने हैं और यहां पे चोटी सी चेंटीन हैं जिसमें आप कोल ड्रेंग चिप्स बिस्किट बगडरा यहां बैट की अरकाफी अच्छा है है मतलब कि One Life Centurium अंदर नहीं जा सकते हैं क्योंकि उसमें पैदल नहीं जा सकते हैं काफी लंबा एरिया 13 से 14 किलोमेटर के आसपास पड़ता है और इसी में एक जील है कोसिस करेंगे हम आगे कभी जा पाएंगे तो आपको लेके जरूर चलेंगे उसमें कर दो आपको लेके जा सकते हैं कि जा सकते हैं कि ज एक एक जा जाते हैं झाल झाल तो फाइनली पार्क हमने दोनों गोम लिये हैं काफी अच्छा लगा आपको पता ही है कि यहाँ पे क्या मिस्स कर दिया है हमने पोसिस करेंगे आगे भी कि कभी आएं और आगे गोमके जाएं बाइड लाइफ सेंचुरी तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताएं और जो भी आपका सजेशन है सुजाब अगर आप देना चाहते हो तो सुजाब दीजिएगा वीडियो को लाइक करें अच्छी लगी हो तो और जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब करें मिलते हैं आप से अपनी अगली वीडियो में तब तक चलिए जै हिन करें मिलते हैं